स्वागत है ESPN cricinfo हिंदी में। सबसे पहले बात भारत के रिकॉर्ड ब्रेकिंग दिवस की, जहां टीम India ने एक से बढ़कर एक रिकॉर्ड बनाया। सबसे पहले अगर बात करें तो विदेशी सरजमी पर टीम India का सबसे बड़ा स्कोर दो सौ तिरासी अब हो गया। एक टी ट्वेंटी आई पारी में भारत ने तेईस छक्के लगाए, जो अपने ही रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया। हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ भारत ने लगाए थे बाईस छक्के। भारत की तरफ से एक साल में सात टी ट्वेंटी आई शतक आए, जिसमें Sanju Samson और Tilak Varma के बीच ही पांच हो चुके हैं। भारत की तरफ से Sanju Samson और Tilak Varma T twenty I में दो सौ रन की साझेदारी निभाने वाले पहले बल्लेबाज, या यूं कहें कि पहली जोड़ी बन गई है। इसके अलावा टीम India ने इस साल छब्बीस टी ट्वेंटी आई में चौबीस बार सामने वाली टीम को शिकस्त दी है। जीत प्रतिशत रहा है बयानवे दशमलव तीन शून्य। एक साल में टीम India ने नौ बार दो सौ का आंकड़ा किया है पार। एक से बढ़कर एक रिकॉर्ड, इसलिए हमने कहा रिकॉर्ड ब्रेकिंग दिवस। लेकिन ये रिकॉर्ड ब्रेकिंग दिवस आया कैसे? ये आया द सैमसन तिलक शो की बदौलत। Sanju Samson या तो भाई ये हीरो रहते हैं या फिर जीरो रहते हैं। ऐसा इसलिए कि पिछली पांच पारियां अगर आप Sanju Samson की देखें तो तीन शतक, जिसमें आज का एक शतक शामिल, इसके अलावा दो शून्य भी या तो मारेंगे या फिर आउट होंगे शून्य पर। आज लाजवाब पारी खेली, तीन शतक एक साल में बनाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं Sanju Samson T twenty I में। इसके अलावा उनका बेहतरीन साथ निभाया Tilak Varma ने। एक बार फिर शतक, पिछले मुकाबले में भी शतक, इस मुकाबले में भी शतक, ऐसा करने वाले वो भारत के दूसरे बल्लेबाज बन गए हैं और विश्व के पांचवें बल्लेबाज। आज तो जो पारी उन्होंने खेली है लाजवाब, Sanju Samson के साथ दो सौ दस रन की साझेदारी, और जिस अंदाज में वो खेल रहे हैं मुंबई इंडियंस सबसे ज्यादा खुश होंगे। वो सोच रहे होंगे कि उन्होंने रिटेन किया, कई सवाल उठे कि भाई किस वजह से Tilak Varma को रिटेन किया जा रहा है, क्या कोई और खिलाड़ी को नहीं किया जा सकता था? लेकिन इस खिलाड़ी ने जबरदस्त तरीके से साबित कर दिया कि क्यों मुंबई इंडियंस ने उस पर जताया इतना ज्यादा भरोसा। इसके अलावा अगर एंड में हम बात करें, हर बार जब सीरीज खत्म होती है तो हम बात करते हैं कि भाई क्या खोया क्या पाया भारत ने इस सीरीज में, जहां पर तीन एक से भारत जीती है। ऐसा मानेंगे हम कि भारत ने सिर्फ और सिर्फ पाया ही है। क्या पाया है आप देखिए, इस सीरीज के अगर टॉप टू सर्वाधिक रन स्कोरर की बात करें तो वही दोनों जिनका अब तक हम लोग नाम ले रहे हैं। यहां भी है the Samson Tilak show. Sanju Samson ने चार पारी में दो सौ सोलह रन बनाए, और भी ज्यादा हो सकता था अगर वो दो पारियों में शून्य ना बनाए होते तो सोचिए और कितनी जबरदस्त रन हो सकते थे। लेकिन Tilak Varma की अगर आप बात करें, चार पारी दो सौ अस्सी रन, लाजवाब अंदाज, दो शतक, शायद इस सीरीज की सबसे बड़ी खोज या यूं कहें कि सबसे बड़ा पॉजिटिव कोई रहा तो वो Tilak Varma हो। सिर्फ बल्लेबाजी में ही नहीं, अगर गेंदबाजों की बात करें तो यहां पर भी जबरदस्त रहा भारत के लिए, जहां Varun Chakarvarthy लगातार दूसरी बैक टू बैक सीरीज खेल रहे थे। मिस्ट्री बॉलर चार पारियों में बारह विकेट, बेहतरीन गेंदबाजी, और Arshdeep Singh चार पारी में आठ विकेट। Arshdeep Singh अब पंचानवे विकेट के साथ भारत की तरफ से टी ट्वेंटी आई में दूसरे सर्वाधिक विकेट टेकर हैं, सिर्फ और सिर्फ दो विकेट पीछे हैं युजवेंद्र चहल से। इसके अलावा अगर हम बात करें तो Jitesh Sharma की बात करना जरूरी होगी, जहां पर हम क्या पाया की बात कर रहे हैं तो एक थोड़ा सा खोया वाली बात हम जरूर करेंगे Jitesh Sharma के लिए। हालांकि उनकी कोई गलती नहीं है, बांग्लादेश के खिलाफ भी वो दल का हिस्सा एक भी मैच में नहीं खेले, बेंच पर बैठे। इस सीरीज में भी वो दल का हिस्सा एक भी मैच नहीं खेले, वो बेंच पर ही बैठे रहे। क्या उनके साथ थोड़ी सी नाइंसाफी हुई? क्या उनको मौका दिया जाना चाहिए था? ये आप पर है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ एक और थोड़ी सी चिंता की जो लकीरें हैं अच्छी वाली, वो आ गई हैं चयनकर्ताओं के लिए, क्योंकि Sanju Samson बतौर ओपनर जबरदस्त दावेदारी पेश कर चुके हैं और जिस अंदाज में वो खेल रहे हैं, तीन शतक एक साल में, क्या अब आप उन्हें ओपनिंग स्लॉट से हटाएंगे? एक बड़ा सवाल यहां पर चिंता होगी चयनकर्ताओं के लिए। और दूसरा जो चिंता का सबब चयनकर्ताओं के लिए है, एक अच्छी वाली माथापच्ची है, वो है Tilak Varma नंबर तीन पर। अब Shubman Gill, Yashasvi Jaiswal, ये खिलाड़ी वापस आते हैं तो किनकी जगह आएंगे, देखना बड़ा दिलचस्प होगा। चलते चलते एक छोटा सा सवाल आपके लिए, कमेंट करके आप जरूर बताएं कि क्या ये तीन एक की जीत घर में न्यूज़ीलैंड के खिलाफ शून्य तीन से मिली हार के ऊपर में एक जो टीस थी उसको कम कर गई? अगर आप हमसे पूछेंगे तो मेरा जवाब यह होगा कि नहीं, दिल से कह रहा हूं नहीं, क्योंकि वो हार हम तब भुलाएंगे जब अब यानी टीम India का जो अगला दौरा बीजीटी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी है, वहां पर भारत अगर चार शून्य से या चार एक से सीरीज जीतता है तो सही मायनों में न्यूज़ीलैंड से मिली हार को हम भुला देंगे। लेकिन आप मत भूलिएगा ESPNcricinfo हिंदी को फॉलो करना और हमारे साथ इसी तरीके से लगातार जुड़ते रहना।